है जुफोर्विया उपर में पिल्लापन एक वीडियो बनायो छे याने खूब जिने लोगोई जोयो छे मोरो मोस्ट वीडियो छे मारी यूटीब चैनल उपर ए वीडियो मा खाली नहीं तुमने एक जुफोर्विया नू एक आइसोलेटेड प्लांट में बता जो तू अने वाइदा बतायाता के वी रितना हैंने ह्ज प्लांट एनोह के इस्तमाल कलवमा में आवे भीडरी उपरा दीवल ही इसे एलेके फामनी बांडरी होए पर बईना अबर के वी रितने लगडों में आवे से के वीडियो ये यूज थायज है ने काटां नोह फाइदा के इनन अ कि लाओं तमने एक क्लोस अप बताई दो के भू होई छे आ जाड़ अने पशी ने काटा के विदना डबल डबल हाई छे जो इद्दम शार्प छे के आराम थी आपणी चांपडी ने पियर्स करी देशे यहले के भेधी देशे ने अंदर भुशी जे आपणा शरीर मा तो अने तमने जे पन ना जोईतु है तमारा खेतर मा आवे जमके कोई पशू छे कोई मानस छे तो इना माटे आएक संकेत छे के अंदर जाओ मुश्केल चे तमने लाख्षू लाइन मा बताऊ जो के विर इतना मस तरी त्यालोक यह लगाड़ू छे अने एवन थी के डेड प् प्लांट पन इले प्लांट ने पन पाई दो छे अने मारास ने जमीन ने पन आजो सामे पन छे अपना गुजरात मा पना खूब होई छे अनो इस्तोमाल में घनी जग्या जोई है कोई अमुख लोगों टाकी उपर मुखे छे कोई पक्षी माड़ों ना करे ना माटे पना किला उचा उचा थाया जहीं है तो इले माराथी पन उचा जातो छफूट सुधी से so I've already made a video on this plant Hedge Euphorbia and which is also the most viewed video yet on my youtube channel and in that video I've given a detail about all the about the plant all the why what are the uses and classification etc but that plant was at that time I couldn't find them in this in together and in a way which is used in farm practical purpose or uses of this plant I couldn't show that was a secluded or isolated plant that I showed in the video so finally that I've found this wonderful place where these people have used Hedge Euphorbia in a in a wonderful manner in which both the plant is also happy and the purpose is also served of protecting the farm from unwanted guests like cattles and monkeys and dogs and humans as well so this is a really nice bunch of Euphorbia's that I found here so this is the flower part of that Hedge Euphorbia it has two two sharp thorns on it which is a quite small but also very sharp see here we can see how they are used it's practically impenetrable to pass into this without getting hurt and it's not just that the plant you can see seems to be very healthy and they are thriving here in this place which is a good good thing and they have reached the height of up to eight to ten feet easily and see impenetrable fortress this is can you see the farm can you even see the farm that's how impressive it is and thus it is very popular in India in many states to use this to use them as a bound on boundaries and and for fencing bio fencing and many other purposes that's the तो तो तमारों कोई फार्म लैंड होई जेने तम्हें प्र्टेक्ट करों माघता हो और विचारों तमारों होई कि यह इतना पना आपने में आपने इम्पेनेट्रेबल बनाओं पाक लगाड़ी होई जिनना उपर डेंजर होई छे कैटल नो अटैक नो गाय कुछी जाए यह वाब जिग गया तम्या आनो खुप सरस्रीते बापर यूस्ट करी शोको छो प्लांट ने खास कोई मेंटेनेंस ने जरूरत नाथी करनके आपने खबर शेया कि कक्टाई नो जाती जरेटले के आने पानी पनो ऊचुचुए अगर्मी मा पन आ कोई आने तकलीफ थाती नाथी ने साथे-साथे खुपस लो मेंटेनेंस पोई खाद वगेरानी खास जरूरत नती बढ़ती जहें से बस लागी गया पशी तो हमने आने अनी उमर पन खुब लांबी होई से कोई जग्या मेंने गयाप नती देखा थो इतम फिट फिटिंग कर्यूशे एडले के घोठाव मा आवया चेके कोई मोटो गयाप ना रही जाए खाली आवा जावा माटे थोड़ा गयाप छे है अवे अना अंदर जो काजू नी खेती राहिचे और ने केरी न जाड़चे ले काजू ने केरी ने पर मतलू मस्त कामाल काय रहाचे कर्यूजे और थो अ अ थिसमच बेटर थेन थेन दोस्मेंट बाउंटरी गयाप में आपांवाल और बाता है यह बाता है आद को अधर एंग एगी विर एंग एपने घर एवरिवर हाँ बाजू पन छे लेकि चारे बाजू थी कम्प्लीट लियाने फाम ने लैंड ने टोटेक्ट करी दिवाम आगयो छे है जीवफ़र गयाना इस्तमाल करीने कि खुब सरस्थ एदम सुन्दर लुक पनावे जोगन के तरह लाल लाल टपका इना ओपर देखाई जे लेकि जेना फूल जे पूल जे लेकि फोकस तेजा भई एदम रोज जेओ शेकने फूल इदम टाइनी जेलेकि इतलू नानु शेज जोईला पन रोज जेओ इनो फूल कोपत तरह लागी राजैरताना नाट पके टभक का लाल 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 कृना जर्ड मस्त लागे जेलेकि लागे जेओ अ